नमस्कार प्रियजनों, आप देख रहे हैं cuet Pathshala. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज से हम लोग cuet की प्रिपरेशन स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है, और लगभग आने वाले 35 दिन तक आपको अब कहीं नहीं जाना है, इसीलिए टैग दिया गया ऑलरेडी यहाँ पे, रोज़ है आना नो घबराना, ठीक है। और आपके जो रिकमेंडेड ऑफिशियल पोर्शंस हैं cuet के, it means कि general test, domains and language, ये पैरेलल चलेगा अकॉर्डिंग टू द टाइम। हम लोग लगभग आठ घंटे का मान लो टाइम ले लेते हैं, तो आठ घंटे में डेढ़ दो घंटे, डेढ़ दो घंटे करके ये पर्टिकुलर सेक्शंस जो हैं वो रन कराएंगे। तो इसका जो शेड्यूल होगा वो मैं आपको बाद में कम्युनिटी में शेयर कर दूंगा या किसी सेशन में आपको बता दूंगा। अभी आज हम लोग शुरू करते हैं इस सेशन को, चूँकि अब लेट नहीं करना है। हम लोग बहुत सारे क्वेश्चंस इसमें कवर करेंगे। मुझे लग रहा है कि पैंतीस दिनों में तो ऑलमोस्ट एक हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चंस, जो कि बहुत ही फोकस्ड और इम्पॉर्टेंट और प्रीवियस टू इयर्स के एक्सपीरियंस बेसिस पे आपको मैं पढ़ाऊंगा। ओके, साथ ही जो सेशन है उसका नाम जो रखा गया है वो रखा गया है इस बार का आ, दी बेरोजगार सेशन। इसका नाम जो सेलेक्ट किया गया है उसके पीछे जो लॉजिक है वो है रोजगार सेशन। It means कि बेरोजगार से रोजगार देना। अब रोजगार देने का सेंस आपके माइंड में आ सकता है कि सर हम लोग तो पढ़ाई के लिए आए हुए हैं, ऑफ कोर्स जॉब नहीं मिलेगा, लेकिन एक छात्र के लिए, ठीक है, किसी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना it means like a job है। क्योंकि आप अब तीन साल के लिए या चार साल के लिए कहीं पे जब एडमिशन लोगे तो आप मन से पढ़ाई करोगे और वो आपकी प्रिपरेशन जॉब के लिए ही होगी, चाहे यूपीएससी हो चाहे कुछ भी हो। बाकी आप नाम रिकमेंड भी कर सकते हो। इसके पहले हम लोग जो सेशन सेशन लाते थे दो हज़ार बाईस में या इक्कीस में, तो उससे पहले एक आता था टॉक विद नीर, ठीक है, और उसके बाद एक आया जगराता सेशन। लेकिन अभी इस बार का जो सेशन का नाम है वो रखा गया है दी बेरोजगार सेशन। ओवरऑल ज़्यादा टाइम लॉस नहीं करूँगा, स्टार्ट करते हैं, ठीक है। आज देखो पहला क्लास है, ठीक है, ये फर्स्ट क्लास है, तो जाहिर सी बात है कि पहला क्लास है तो जो लेवल होगा वो एकदम बेसिक से स्टार्ट किया जाएगा। जैसे जैसे हम लोग क्लासेज बढ़ाते जाएंगे, ड्यूरेशन बढ़ाते जाएंगे, डिपेंड करता है कि आप इसमें कितना इंटरेस्ट ले रहे हो। कोशिश करना कि आप इस सेशन को जितना ज़्यादा हो सके शेयर करना, जिससे कि आपके बहुत सारे दोस्त यहाँ पे आके पढ़ाई कर सकें। जब ऐसा होगा तो हंड्रेड परसेंट मैं गारंटी देता हूँ कि क्वेश्चंस लेवल, क्वालिटी और क्वांटिटी सब में इंप्रूवमेंट आपको देखने को मिलेगा अकॉर्डिंग टू द टाइम. तो आज से हम लोग इसको यहाँ पे स्क्रीन पे नोट कर लेते हैं, पैंतीसवां दिन, ठीक है, कल हो जाएगा चौंतीसवां दिन। इस तरीके से हम लोग डे बाय डे उल्टी गिनती शुरू करते हैं आपके CUET preparation के। हाँ, एक बात मैं और कंफर्म करना चाहूँगा, आप चाहोगे तो मैं फेस पे भी इसको पढ़ा सकता हूँ, आप चाहोगे तो इसको स्मार्ट बोर्ड पे भी, लेकिन स्मार्ट बोर्ड पे हफ्ते में तीन दिन ही अरेंज कर पाऊँगा, ठीक है, क्योंकि बहुत सारी क्लासेज हैं। तो आप कोशिश, आपके कमेंट के ऊपर ये है डिपेंड करता है। पहला क्वेश्चन जो है इस पर हम लोग आते हैं और जल्दी से जल्दी हम लोग इसको ख़त्म करते हैं। आज मैं इसलिए ज़्यादा बातें कर रहा हूँ क्योंकि आज पहला सेशन है, मैं चाहता हूँ आप लोग को हर कुछ समझ में आ जाए कि हम लोग क्या शुरू करने वाले हैं, ठीक है। चलो, जो पहला क्वेश्चन है वो सीधा से ये पूछ रहा है कि गौतम बुद्ध जो हैं उनको ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? Where did Gautam Buddha got enlightenment? तो यहाँ पे ऑप्शन है सारनाथ, ठीक है, बोध गया, तीसरा लुम्बिनी, चौथा कुशीनगर। ऑप्शंस इस अकॉर्डिंग रखा गया है कि हर एक ऑप्शन से आप कम से कम एक एक दो दो पॉइंट जो है वो जान सको। तो आप अभी तो पहले कमेंट करो आंसर जल्दी से। ओके, ठीक है, आ रहा है, मैं देख रहा हूँ। और अब हम लोग जानते हैं चारों पॉइंट्स के बारे में, साथ ही साथ हम लोग ये भी जानेंगे कि आंसर क्या होगा, ठीक है। बहुत सारे लोग को ऑलरेडी पता भी होगा इसमें, ऐसा नहीं है कि नहीं पता होगा, और बहुत, क्योंकि क्वेश्चन इतना बेसिक है, एकदम स्टार्टिंग का है, तो सबको लगभग पता ही होगा, ठीक है। चलो, सबसे पहला प्लेस, पहले ऑप्शन के बारे में हम लोग जानते हैं। ओके, सारनाथ जो है ये पड़ता कहाँ है, काफ़ी लोग को पता होगा ऑलरेडी, ठीक है। ये वी एन एस में पड़ता है। वी एन एस मतलब वाराणसी का शॉर्ट फॉर्म है, जिसको हम लोग काशी भी बोलते हैं। और आपका जो बी एच यू है ये यहीं पे है, इट मीन्स कि वाराणसी में ही है। तो सारनाथ पड़ता है वाराणसी में, और यहाँ पे इन्होंने पहला अपना उपदेश दिया था, यानी कि जब उनको ज्ञान की प्राप्ति होगी, ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी, तो ये हुआ था ज्ञान की प्राप्ति, ठीक है, कहाँ पे, बौद्ध गया में। ये पड़ता है कहाँ, बिहार में। बहुत सारे लोग यहाँ वीडियो देख भी रहे होंगे बिहार के, ठीक है। यहाँ पे इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई, और ज्ञान प्राप्ति के बाद उन्होंने पहला उपदेश जो दिया था वो दिया था सारनाथ में। लुम्बिनी जो है वहाँ पे इनका जन्म हुआ था, और कुशीनगर जो है यहाँ पे इनकी मृत्यु, जिसको जो बौद्ध के दर्शन में वर्ड दिया गया वो दिया गया है महापरिनिर्वाण, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको लिख के भी एक चार्ट दिखा देता हूँ, ये आप बेसिकली स्क्रीनशॉट ले लो या फिर इसको आप दिमाग में रख लो या नोट कर लो। सारनाथ जहाँ पे पहला उपदेश दिया, बौद्ध गया जहाँ पे ज्ञान की प्राप्ति हुई, लुम्बिनी जहाँ पे कपिलवस्तु में जन्म हुआ था, और कुशीनगर जहाँ पे परिनिर्वाण इनको हुआ था, ठीक है। ये यूपी में पड़ता है, मैक्सिमम इनका जो प्लेस है वो यूपी में पड़ता है। ये जो आपका लुम्बिनी है ये नेपाल में पड़ेगा, और बाकी सारनाथ भी आपका यूपी में पड़ेगा, ठीक है, और ये आपका बिहार में पड़ेगा, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चला जाए।
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईस्ट इंडिया कंपनी ने 1757 में प्लासी की लड़ाई में किसे हराया था? देखो जनरली देखोगे आप कि हमारे जब भी हिस्ट्री से क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो जैसे कि हल्दी घाटी का, ठीक है, युद्ध हो गया, पानीपत का युद्ध हो गया, ये प्ला प्लासी का हो गया, ये चार पांच ऐसे युद्ध हैं जो कि जनरली हमारे हिस्ट्री में पूछे जाते हैं। तो आप लोग एकदम फ्रिक्वेंटली इसको लर्न कर लो, चाहे हल्दी घाटी हो, चाहे पानी हो, चाहे प्लासी हो, इसमें एक दो तीन ऐसे करके युद्ध हुए हैं। तो सभी का आपको बेसिकली क्या याद रखना है, किन राजाओं के बीच में हुआ था, ठीक है, किन राजाओं के बीच में हुआ था, और आपको सन याद रखना है किस सन में हुआ था, बस सेशन याद रखना है, ईयर्स जिसको बोलते हैं, ठीक है, ओके। अब यहाँ पे हम लोग का जो क्वेश्चन है वो बहुत साधारण सा है, बहुत सारे लोग कमेंट करके अपना आंसर भी दे भी लेंगे। तो यहाँ पे है ऑप्शन में मीर जाफर, उसके ऊपर है सिराजुद्दौला, मीर कासिम, बहादुर शाह जफर। तो हम लोग चारों ऑप्शन के बारे में पहले जानते हैं, तब से आप आंसर करो, ठीक है। पहला जो है आपका ऑप्शन सिराजुद्दौला, ये तो आंसर ही है, इसी के बीच में हुआ था। और किसके बीच में हुआ था, तो ईस्ट इंडिया कंपनी के, ईस्ट, ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में हुआ था। दूसरा है मीर जाफर, जो कि ये है आपका कमांडर इन चीफ। इसका मैं पूरा आपको लिस्ट दिखा देता हूँ जिसमें हम लोग इसको अच्छे से समझ जाते हैं, ठीक है। किसके किसके बीच में हुआ है, तो ये हुआ है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में और बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला के बीच में। जो ब्रिटिश इंडिया कंपनी की तरफ से आपका यहाँ पे कमांडर इन चीफ है या जो प्रतिनिधित्व कर रहा था, उसका नाम है रॉबर्ट क्लाइव, ठीक है। ज़्यादा डीप पे नहीं जाना है, रॉबर्ट क्लाइव के बारे में भी बता सकते हैं, लेकिन मुझे लग रहा है बस अभी दिमाग में इतना रखो कि रॉबर्ट क्लाइव और बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला जो है उनके बीच में हुआ है। बाकी यहाँ पे जो मीर जाफ़र हैं, ये आपके सिराजुद्दौला के एक तरह से सेनापति आप समझ सकते हो, जो यहाँ पे ऑप्शन में दिखा है, ठीक है, ये वाला यहाँ पे आप देख रहे हो मीर जाफ़र, ये वाला, ये इसी का सेनापति है, ठीक है। और मैं आपको बता दूं कि यहीं से मुग़ल डायनेस्टी पतन होना शुरू हो जाएगा और कहीं ना कहीं अब अंग्रेज़ों का प्लासी के युद्ध के बाद भारत पे हुकूमत होने जा रही है। और इसमें ये जो मीर जाफ़र है, इसने अंग्रेज़ों का साथ दे दिया था, ईस्ट इंडिया कंपनी का साथ, यानी रॉबर्ट क्लाइव का साथ दे दिया था धोखे से। और अब आगे की कहानी बहुत लंबी है, इसमें एक लास्ट ऑप्शन हम लोग देख लेते हैं, बहादुर बहादुर शाह जफर, ठीक है। ये अक्सर आपके एग्जाम में पूछा जाता है, जब आपसे पूछा जाएगा last emperor of Mughal dynasty या सबसे अंतिम राजा मुगलों का कौन सा था, तो आप बता दीजिएगा कि 1857 की लड़ाई में, ठीक है, प्रतिनिधित्व किए हुए थे ये बहादुर शाह जफर, जिनको बाद में मार के कहाँ भेज मारने मतलब एक तरह से आ, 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 क्या किया गया था बताते हैं, इनको एक तरह से रंगून भेज दिया गया था, जो वर्तमान आपका म्यांमार में पड़ता है, आ, काले पानी की सज़ा, ठीक है। तो ये रहा आपका दूसरा क्वेश्चन। थर्ड पे चलते हैं। ये बहुत फ्रिक्वेंटली आस्किंग क्वेश्चन है, एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है, धन की निकासी के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है, ठीक है। ड्रेन ऑफ वेल्थ, अक्सर ये वर्ड जो है ड्रेन ऑफ वेल्थ कई बार आपके एग्जाम में दिखा जाता है कि कौन इस इस थ्योरी को कौन लाया है, ठीक है। तो इसका आंसर बहुत सारे लोग दे चुके होंगे, दादा भाई नौरोजी दिमाग में रख लो आप लोग, ठीक है। दादा भाई नौरोजी जो हैं इन्होंने बेसिकली धन निकासी का सिद्धांत दिया था 1867 में, ठीक है। सन भी यहाँ पे मैं नोट कर दे रहा हूँ 1867 में। ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन बस ये आपको नाम तो याद रखना है, ड्रेन ऑफ वेल्थ दादा भाई नौरोजी। अच्छा, गोपाल कृष्ण गोखले के बारे में कौन कौन जानता है, तो आप लोग कमेंट करके बोल बता सकते हो। थोड़ा सा ड्रेन ऑफ वेल्थ को भी समझ लो कि क्या है। ड्रेन ऑफ वेल्थ लाइक कोई बुक नहीं है, एक सिद्धांत है। पहले इस सिद्धांत का मतलब ये था एक्चुअली, जब यहाँ पे हमारे यहाँ ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो था, ये मैं शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूँ, ठीक है, जब यहाँ पे रूल करने लगी थी तो जनरली यहाँ से क्या बहुत सारा सामान अपने दूसरे देशों में भेजते थे। तो होता क्या था कि जो हमारे यहाँ का जो भी प्रोडक्शन था उसका वन फोर्थ लगभग, ठीक है, एक बटा चौथाई भाग जो है वो बिना गौर यहाँ के लोगों को कुछ दिए ही, ठीक है, और वो यहाँ से दूसरे देशों में भेज देते थे, जिसका इन्होंने सिद्धांत दिया कि ऐसा नहीं होना चाहिए। इस पर उन्होंने बातें करी हैं बेसिकली, ठीक है। तो होपफुली आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। उसके बाद हम लोग, अच्छा यहाँ पे कुछ लोग के कमेंट आ रहे हैं गोपाल कृष्ण गोखले के बारे में। गोपाल कृष्ण गोखले को जानना देखो इसलिए ज़रूरी हो जाता है क्योंकि आप गोपाल कृष्ण गोखले और महात्मा गांधी कहीं ना कहीं जुड़े हुए हैं एक दूसरे से, ठीक है। हमारे जो गांधी जी हैं वो जुड़े हुए, क्यों जुड़े हुए हैं? क्योंकि आपसे अगर कभी क्वेश्चन पूछा जाए कि महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे, ठीक है, इनका पॉलिटिकल अगर आपसे गुरु पूछा जाएगा महात्मा गांधी का, सोचो महात्मा गांधी के भी गुरु थे, तो कौन है वो? गोपाल कृष्ण गोखले हैं। जाहिर सी बात है महात्मा गांधी खुद एक बहुत ही पढ़े लिखे आदमी थे, पढ़े लिखे आदमी होंगे तो वो अपना जब गुरु बनाएंगे तो कहीं ना कहीं एक नॉलेजेबल पर्सन को बनाएंगे। तो गोपाल कृष्ण गोखले जो हैं ये इकोनॉमिक्स के बहुत बड़े ज्ञाता है। देखो ऑप्शन भी इसी हिसाब से दिया गया है कि ड्रेन ऑफ वेल्थ यानी अब आपके इकोनॉमिक्स पे सिद्धांत दिया जा रहा है ना, इकोनॉमिक्स से जुड़ा हुआ है, अर्थव्यवस्था से जुड़ा हुआ है, ठीक है। अब अर्थव्यवस्था से अगर ये जुड़ा हुआ है तो कहीं ना कहीं इसमें जो ऑप्शन रखा गया है वो इसी से जुड़े हुए लोग हैं। जैसे दादा भाई नौरोजी इकोनॉमिक्स के उसमें बहुत बड़े ज्ञाता थे, गोपाल कृष्ण गोखले ये भी इकोनॉमिक्स के बहुत बड़े ज्ञाता थे, ठीक है, काफ़ी पढ़े लिखे थे। और हाँ, एक क्वेश्चन और आ सकता है कि गोपाल कृष्ण गोखले के कौन गुरु थे? जैसे कि महात्मा गांधी किसके के गुरु कौन होंगे? गोपाल कृष्ण गोखले। और गोपाल कृष्ण गोखले के गुरु कौन होंगे? तो यहाँ पे आप लोग हमेशा याद रखना गोविंद रानाडे, ठीक है। यहाँ पे नोट किया है क्या मैंने, देख ले रहा हूँ एक बार।
नहीं नहीं नोट किया, ठीक है, आप लोग नोट कर लो, Govind Ranade. Okay, next question में चलते हैं। थर्ड है, हु रोट आनंद मठ। आनंद मठ जो है ये एक बुक का नेम है, जिसको नहीं पता होगा वो यहाँ पे दिमाग में बैठा लें कि ये एक बुक का नेम है, ठीक है, किताब जिसको बोलते हैं। और भाई मैं आपको बता दूं कि ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट बुक है, और बस एक आ, बस इसको एक बुक के तौर पे नहीं देखा जा सकता है, ये एक हमारे हिस्ट उस समय के प्रेजेंट सिचुएशंस को भी दिखाता है देश के, ठीक है। और इसकी जो रचना है, जिन्होंने इसको लिखा है उनका नाम है बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय चटर्जी। जाहिर सी बात है, चटर्जी टाइटल, बनर्जी टाइटल, ये सब जनरली कहाँ के हैं, बंगाल के हैं। तो आप लोग इसको दिमाग में बैठा लो। और बंकिम चंद्र चटर्जी के बारे में और भी चीज़ जान लेते हैं, आनंद मठ के बारे में भी जान लेते हैं। पहले मैं देखूँ मैंने क्या क्या नोट किया हुआ है, ठीक है, ओके। आपसे एक क्वेश्चन अगर पूछा जाए कि वंदे मातरम कहाँ से लिया गया है, तो इसी आनंद मठ से ही लिया गया है। आनंद मठ मतलब इसी किताब से ही लिया गया है, ठीक है। आनंद मठ है क्या, इसको भी हम मैं आपको बता देता हूँ। आनंद मठ जो है ये एक प्लेस भी है, ठीक है, मतलब एक मठ ही है। और बेसिकली यहाँ पे इस जो बुक है इसमें सन्यासी विद्रोह के बारे में बताया गया है, ठीक है। लगभग इसमें चार सेक्शंस हैं, चार सेक्शन मतलब जो इसके चार, एक ही बुक में चार कहानियाँ एक तरह से चार सीरीज फॉलो हो रही हैं। इसमें एक कैरेक्टर है, उसका नाम है महेंद्र, ठीक है, मेन जो कैरेक्टर है महेंद्र नाम है। मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ, जनरली आप लोग बस आनंद मठ जानते होगे कि हाँ किसने दिया, बंकिम चंद्र चटर्जी ने इसको लिखा है, लेकिन आपको पता होना चाहिए एक्चुअली इसमें है क्या। तो आनंद मठ एक, एक बुक है, ठीक है, और इस बुक में क्या है, एक स्टोरी है, एक स्टोरी है जो कि सन्यासियों के ऊपर लिखी गई है। और उसमें सन्यासी जो हैं वो जो विद्रोह कर रहे हैं उनको जेल में पकड़ा जा रहा है, उनके ऊपर कार्रवाई की जा रही है। तो उस इसीलिए अंग्रेज़ों ने इसको बैन भी कर दिया था इस बुक को, बाद में फिर से स्टार्ट हो गया। आज की डेट में तो इस बुक के कई सारे लैंग्वेज में प्रिंट आपको मिल जाएंगे। और इतना ही नहीं, इस आनंद मठ पे एक मूवी बनी है और ये मूवी आप देख भी सकते हो, काफ़ी अच्छी आई बी एम रेटिंग है इसके, एट पॉइंट वन समथिंग होगा, ठीक है। 1952 में इस पर मूवी बनी है और आई थिंक आपको टाइम निकाल के इस मूवी को देखना चाहिए, अभी नहीं बाद में देखना चाहिए, अभी एग्जाम देख लो पहले। What is the place of FIFA World Cup 2022? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आएगा, ठीक है। कुछ क्वेश्चंस होते हैं ना जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होते हैं, तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग इसको नोट कर लो। क्यों आएगा? क्योंकि जन आ, हमारा जो अभी लेटेस्ट फीफा हुआ है 22 में ही हुआ है, अभी तेईस वाला हुआ नहीं है, सॉरी अब तो आ, इसका जो अल्टरनेट टाइम है अपने टाइम के अकॉर्डिंग होगा। मीन्स लास्ट जो लेटेस्ट हमारे यहाँ फीफा हुआ है वो 22 में हुआ है, ठीक है, फोर ईयर्स पे होगा, तो अब काफ़ी लंबे समय बाद होने वाला है। तो 22 जो है सबसे लेटेस्ट है, तो जाहिर सी बात है यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि ये फीफा वर्ल्ड कप कहाँ हुआ है, तो आपको ध्यान रखना है कि ये कतर में हुआ है। 22 वाला कहाँ हुआ है? ये कतर में हुआ है, ठीक है, ओके। और इसका जो विनर रहा है वो अर्जेंटीना टीम रही है। रनर अप जो टीम रही है, यानी जो सेकंड विजेता जिनके बीच में फाइनल खेला गया था, वो अर्जेंटीना और फ्रांस, जिसमें अर्जेंटीना जो है विनर रहा, फ्रांस जो है वो रनर अप रहा है। अर्जेंटीना की तरफ से आपको एक फेमस खिलाड़ी का नाम याद रखना है, वो है मेस्सी जी, और यहाँ पे एम्बाप्पे का नाम याद रखना है, ठीक है, फ्रांस में। इन दोनों को जो फुटबॉल में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पुरस्कार दिया जाता है, ठीक है, इनको दिया गया गोल्डन बूट, ध्यान रखना है, इनको गोल्डन बूट दिया गया। गोल्डन बूट जनरली उसको दिया जाता है जो ज़्यादा स्कोर मारता है। ज़्यादा स्कोर मारे थे लेकिन इनका टीम विनर नहीं हो पाया। मेस्सी जो है ये बेस्ट प्लेयर के तौर पे देखे जाते हैं, तो इनको दिया गया गोल्डन बॉल, ठीक है, इनको गोल्डन बॉल दिया गया है। आपको बस इतना ध्यान रखना है। आपसे पूछा जा सकता है कि मेस्सी किस देश से आते हैं, किस देश के फुटबॉल खिलाड़ी हैं, तो अर्जेंटीना, ठीक है। एम्बाप्पे किस देश से आते हैं, तो फ्रांस। गोल्डन बूट किसको दिया गया 2022 में, तो एम्बाप्पे। गोल्डन बॉल किसको दिया गया, तो मेस्सी। बस आई थिंक इतने से काम आपका हो जाएगा। ओके, यहाँ पे कतर आप दिमाग में बैठा लो, यहाँ पे हुआ था। Okay, what is, who is the winner of FIFA world cup, मतलब कंट्री का नाम पूछ रहे हैं तो आप यहाँ पे अर्जेंटीना भी मैं बताया, नोट कर लो। फ्रांस जो है वो सेकंड पे, ठीक है। आपको बताना है कि पुर्तगाल का बहुत फेमस एक खिलाड़ी है, कमेंट करके बताओ कौन है, बहुत सारे लोग उनके फैन भी होंगे। Who win the golden ball, अभी मैंने बताया आपको, ठीक है। तो गोल्डन बॉल ध्यान देना, कमेंट करके बताओ बॉल किसने, और यहाँ पे गोल्डन बूट भी बता देना मुझे कमेंट करके, अभी मैं जस्ट बताया आपको। ओके, हम लोग चलते हैं एट्थ नंबर क्वेश्चन पे। What is the theme of the G twenty summit held in India? जो अभी हम लोग के देश में 22 का हो रहा है जी ट्वेंटी समिट, आप देख रहे होगे अलग-अलग हमारे स्टेट में अलग-अलग सिटी को एम बना के वहाँ पे, जैसे ये जो पिक्चर देख रहे हो ये बनारस का है, ठीक है, बनारस के पुराने वाले डाकघर के पास का है, जहाँ पे देखो यहाँ पे एक बैनर लगा हुआ है और इस पे जी ट्वेंटी समिट का एडवर्टाइजमेंट किया जा रहा है। अभी हाल ही में हमारे यहाँ जी ट्वेंटी का चल रहा था, तीन चार दिन का था बनारस में, आ, ये मुझे लग रहा है सत्रह को शायद ख़त्म हुआ है, तेरह से स्टार्ट था। तो इसका थीम पूछा जा रहा है। देखो जब भी हम आ, कोई वर्ल्ड लेवल पे जब समिट होता है या कोई ट्रीटी लाइक या कोई प्रोग्राम, कोई इवेंट, तो जनरली उसका एक थीम बनाया जाता है। थीम लाइक एम, कि किस एम के अकॉर्डिंग उसको रखा गया है, अब उसका विचारधारा क्या है बेसिकली। तो आपको ध्यान देना है। यहाँ पहले नंबर पे ही आता है वसुधैव कुटुंबकम, ठीक है। ये हमारे देश का आ, हमारे देश का ही नहीं, हमारे सनातन धर्म का ही वाक्य है, दिमाग में बैठा लो, वसुधैव कुटुंबकम। इसका मतलब ये होता है कि पूरा ये विश्व जो है परिवार है, यानी जो हमारा ये पूरा अर्थ है वो पूरा परिवार है। देखो सनातन धर्म पूरे विश्व को लेके चलता है, ठीक है। बेसिकली अभी सनातन धर्म और हिंदू धर्म में थोड़ा डिफरेंस है, दोनों के आइडियोलॉजी में डिफरेंस, आगे आने वाले समय में तो बहुत बड़ा डिफरेंस हो जाएगा, लेकिन फिर भी जो सनातन धर्म है, मैं यहाँ पे कुछ पॉइंट नोट करके रखा हूँ शायद, ठीक है, ये हो गया वसुधैव कुटुंबकम, जो सनातन धर्म का संस्कार और एक विचारधारा है। और वो विचारधारा क्या है कि पूरा जो ये पृथ्वी है वो एक परिवार है। ठीक है, आप अभी छात्र हो, आप लोग राजनीति को बेसिकली जानो, राजनीति बहुत अच्छी चीज़ है, करनी भी चाहिए। ठीक है, उसके बगैर जब आज तक दुनिया नहीं चली तो आगे भी नहीं चलेगी। हाँ, लेकिन उसमें हमेशा अवेयर रहना है कि आप सही राजनीति करो, अगर राजनीति करना है तो उसके सही मीन को भी समझना चाहिए। सेकंड है यहाँ पे अतिथि देवो भव, ये नहीं है। देखो यहाँ पे एक बड़ा सा दिमाग लगाना है आपको, वसुधैव कुटुंबकम is right answer and option number three one earth one family and one future, ये इसका इंग्लिश थीम नेम है, यानी दोनों आंसर सही हो जाएगा। जब आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, मान लो ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है, तो आपके एग्जाम में हो सकता है फिर यहाँ पे अरेंज करे कि ए एंड बी राइट या करेक्ट, ठीक है, only A correct, only B correct, none of the, ऐसे हो सकता है। तो ए बी जिसमें, जिसमें लिखा लास्ट में कर देगा ए एंड सी, तो आपका ए एंड सी दोनों सही हो जाएगा, क्योंकि वसुधैव कुटुंबकम जो है उसका इंग्लिश मीनिंग क्या है, one earth one family and one future, तो वो उसका इंग्लिश मीनिंग हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। क्वेश्चन क्या है, the headquarter of the the League of Nation world लोग। देखो जनरली हेडक्वार्टर्स जब जैसे आईयूपैक नेम का केमिस्ट्री में है, बहुत सारे रिसर्च के जो इंस्टीट्यूट्स हैं, खासकर साइंस वाले, उसमें मेरा मेरा एक बहुत पुराना एक्सपीरियंस रहा है कि जेनेवा ही आंसर सही हो जाता है। तो यहाँ पे जेनेवा आपको बताना है, the international court of justice जो है वो कहाँ पे है, ठीक है, वो आपको कमेंट में बताना है। यहाँ पे मैं आपका आंसर बताया जेनेवा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number ten, who was the governor general of India, last governor general of India. ठीक है, यहाँ पे देखो लास्ट वर्ड को ध्यान रखना। जनरली ये क्वेश्चन बहुत फ्रिक्वेंटली एग्जाम में पूछा जाता है कि हमारे देश का सबसे अंतिम गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया कौन रहा है। देखो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया, ठीक है, ध्यान रखना है कि इंडिया का सबसे last governor general of India, ये बहुत आस्किंग क्वेश्चन है और इसका आंसर हो जाता है सी राजगोपालाचारी। ठीक है, सी राजगोपालाचारी। हाँ, लेकिन सी राजगोपालाचारी के बारे में थोड़ा सा आपको नॉलेज होना चाहिए। इनको निकनेम इनका एक है राजा जी, इनका और भी निकनेम है, इनको राजा जी के नाम से भी बुलाते हैं। ओके, और राजगोपालाचारी जी आते हैं तमिलनाडु से। हम्म, और पॉइंट्स मैं आपको बता देता हूँ इससे जुड़ा हुआ इसी में, जैसे कि आपका एक्चुअली ये जो मोमेंट्स लिखे गए हैं ये इन्होंने नहीं चालू किया है श्री राजगोपालाचारी, लेकिन इन्होंने इसमें अपना समर्थन दिया है। ठीक है, महात्मा गांधी जी के काफ़ी करीबी थे। महात्मा गांधी जी का कहना था कि ये मेरे अंतर्मन के गुरु हैं। जिस तरीके से राजनीतिक गुरु मैं आपको बताया वहाँ पे, उसी तरीके से इनका कहना है महात्मा गांधी जी का मेरे अंतर्मन के गुरु हैं। मुझे हमेशा से इन्होंने मतलब एक तरह से क्लोजनेस हो सकता है बहुत अच्छी हो इन लोगों में। तो उसकी वजह से महात्मा गांधी द्वारा चलाए गए जितने भी मूवमेंट थे उसमें इन्होंने काफ़ी अच्छा उनका सहयोग किया। जैसे रॉलेट एक्ट है, तो आपको यहाँ पे मैं बता दूं कि रॉलेट एक्ट जो है वो कब की बात है, 1919 की बात है, ठीक है। जलियांवाला, सॉरी, हाँ, जलियांवाला बाग हत्याकांड आपको बेसिकली, सॉरी, जलियांवाला बाग नहीं, आ, एक मिनट, सत्तू सत्तू, अरे वो रॉलेट एक्ट के उसमें कौन सा वो था जो बंदूक से जल आ, मार दिए थे? अरे आ, आ? अच्छा दिमाग पे नहीं आ रहा है। हाँ जलियांवाला बाग ही तो था। ओके ओके, हाँ जलियांवाला, ओके डन, ठीक है। तो आप लोग ठीक है, ओके कमेंट भी कर देना। असहयोग आंदोलन बेसिकली बताना है आपको, असहयोग आंदोलन जो है वो इसका सन क्या है, ठीक है। तो ये है आपका 1920 और इसको वापस कब लिया गया था, तो 1922, ठीक है, 1922। एक्चुअली मैं कंफ्यूज इसलिए हो रहा था इसमें ना क्योंकि मुझे वो भी याद आ रहे थे यहाँ जो इलाहाबाद में जिन्होंने गोली मार ली थी खुद को, तो उसमें कंफ्यूज हो रहा था, ठीक है। तो 1920 में इसको स्टार्ट महात्मा गांधी ने स्टैंड किया था, जिसमें राजगोपालाचार्य जी ने भी सहयोग किया था। और 1922 में इसको वापस ले लिया गया। वापस लेने का रीज़न आपको पता होगा, आपने सुना होगा चौरी चौरा हत्याकांड, ठीक है, जिसमें एक स्टेशन को जला देते हैं लोग, तो उसी की वजह से महात्मा गांधी क्या करते हैं, इसको वापस ले लेते हैं, क्योंकि महात्मा गांधी जो है वो अहिंसा के पुजारी है, मतलब उनको हिंसा नहीं पसंद है। और जनरली असहयोग आंदोलन का मतलब ये था कि हम लोग सहयोग नहीं देंगे, मतलब जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है उसमें सहयोग नहीं देंगे, लेकिन फिर लोग गुस्साए और आग वाग लगा दिए तो फिर वापस लेना पड़ा। तो 1922 में लोग बताते हैं कि आज़ादी हमें इस समय भी मिल जाती है, क्योंकि काफ़ी सक्सेसफुल चल रहा था, देख रहे हो 2 साल चल चुका था काफ़ी अच्छा से, लेकिन फिर महात्मा गांधी ने वापस ले लिया। बहुत सारे लोग महात्मा गांधी के अगेंस्ट भी गए इस वजह से, ठीक है। दूसरे महात्मा गांधी भी दुखी हो गए थे। दांडी मार्च जो है आपको इसका टाइम बताना है, ठीक है, दांडी 1930, ठीक है। नमक तोड़ा, नमक यात्रा आपको याद ही होगा, ठीक है, नमक कानून तोड़ा था। फिर भारत छोड़ो आंदोलन, जिससे हमें आज़ादी मिली, मैंने इसलिए नोट किया क्योंकि हमें इससे आज़ादी मिली थी, ये लास्ट मोमेंट है, ठीक है, 1942। इसी में महात्मा गांधी ने नारा दिया था, करो या मरो, डू एंड डाई, ओके, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, Who wrote the book Hind Swaraj? Hind Swaraj जो है वो किसने लिखा है? बहुत फेमस क्वेश्चन है, प्लीज़ आप कमेंट्स कर दो जल्दी से जल्दी से जल्दी से जल्दी से, मैं आपको नहीं बताऊंगा। आपको यहाँ पे एक और बात बतानी है मुझे कि महात्मा गांधी के कम से कम 3 पत्रिकाओं के नाम बताने हैं, साथ ही साथ जवाहरलाल नेहरू की एक बहुत ही फेमस किताब उस समय थी, आपको वो भी बताना है, ठीक है। इनकी एक बहुत फेमस बुक थी, वो कमेंट करना है, ठीक है। और महात्मा गांधी कम से कम 3 मैगजीन का नाम बताना है और इसका आंसर भी बताना है। साथ ही साथ एक और क्वेश्चन दे रहा हूँ, आपके जो BHU के फाउंडर हैं कौन, पंडित मदन मोहन मालवीय जी, ठीक है, पंडित मदन मोहन मालवीय जी के किसी एक मैगजीन का नाम बताना है। इन्होंने भी एक पत्रिका लिखी है, इसलिए आपको बताना है, ठीक है। Okay, Tropic of Cancer does not passes through the states of, यहाँ पे इंडिया लिख लेना, मतलब भारत के, के किस स्टेट से जो है वो Tropic of Cancer, it means की जो कर्क रेखा है वो नहीं जाती है, ठीक है, कर्क रेखा नहीं गुजरती है, ध्यान देना, गुजरती नहीं गुजरती में डिफरेंस है, नॉट लगा हुआ है। तो यहाँ पे गुजरात है, झारखंड है, मध्य प्रदेश है, उत्तर प्रदेश है। तो आपको सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि जो हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है यानी कर्क रेखा वो कितने राज्यों से होकर गुजरती है, तो इसका आंसर हो जाएगा आठ राज्यों से। कितने राज्यों से? आठ राज्यों से। कौन कौन से राज्यों से गुजरती है? तो एक हमारा हो जाएगा राजस्थान, ठीक है, उससे पहले एक यहाँ पे गुजरात लिख लो, ठीक है, गुजरात, राजस्थान, आपको लिखते जाओ, ठीक है, एमपी, ठीक है, लिखते जाओ, झारखंड, बहुत सही, हाँ, छत्तीसगढ़, ओके, बहुत सही, त्रिपुरा, हाँ सही है, लिखते जाओ, मिजोरम, मैं भी आप ही से देख रहा हूँ, ओके मिजोरम, ठीक है, और एक यहाँ पे वेस्ट बंगाल, ठीक है, ये आठ राज्य हैं। तो जाहिर सी बात है इसमें कौन नहीं आया, उत्तर प्रदेश नहीं आया, तो Uttar Pradesh will be right answer. आठों के नाम आपको पता होना चाहिए, इसके लिए आप ना एक बार मैप देख लेना, मैप देख लोगे तो आपको मुझे लग रहा है कहीं ना कहीं याद रहेगा, ठीक है। वो इस तरीके से जाता है, यहाँ पे आपका त्रिपुरा मिजोरम आता है, तो ये दोनों से पास हो जाएगा, फिर ऐसे यहाँ पे छत्तीसगढ़, झारखंड, एमपी, राजस्थान, ऐसे करके आ जाएगा। Okay, question number thirteen, who was the main leader of the Chinese Revolution of 1911? तो एक क्वेश्चन तो यहाँ पे ही बन गया कि जो चाइनीज रिवोल्यूशन हुआ था वो कब हुआ था, तो 1911, ठीक है, 1911 का ये जो चाइना का रिवोल्ट है, जो क्रांति है, चाइनीज क्रांति है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि कहीं ना कहीं चाइना यहाँ से बदल जा रहा है। इसके पहले चाइना में जो था वो राजाओं का शासन रहा है, ठीक है, राजाओं का शासन रहा है, लेकिन आज रिपब्लिक चाइना है, ध्यान देना, गणतंत्र हो चुका है, और वो गणतंत्र 1911 में ही हो चुका है। एशिया का पहला देश रहा है जो गणतंत्र हुआ था, ठीक है। साथ ही साथ ये राजा पता है कितने साल से राजा कर, राज कर रहे थे, लगभग माना जाता है कि 2000 सालों से वहाँ पे राजाओं का शासन था। फिर ये 1911 में इन महानुभाव के मदद से, ठीक है, क्या नाम है इनका, माओ से, यहाँ पे मतलब जेडोंग है, इन्हीं का जो एब्रीविएशन है, इनका एक और नाम है, निक नेम आप समझ सकते हो, तो वो जो नाम है वो है माओ से तुंग, लिख देता हूँ मैं यहाँ पे माओ, ठीक है, यहाँ से तो मैं मैच कर रहा है, माओ से तो या फिर जेडोंग, ठीक है। ये नायक माने जाते हैं, चाइनीज रिवोल्यूशन 1911 के नायक माने जाते हैं, मतलब इन्हों के प्रतिनिधित्व में ये रिवोल्ट हुआ था, ठीक है। बेसिकली इतना ही आपको जानना है। फिर गणतंत्र बन गया था। Okay, next question, among the following which one is a rabi crop. आपको देखो बेसिकली बस, अ, बस रबी क्रॉप के बारे में नहीं, ठीक है, मैं आपको पूरा लिस्ट ही दिखा देता हूँ, वो पूरा आपको याद करके रखना है। ओके, ठीक है, मैं यहाँ पर लिख के आपको बता ही देता हूँ। देखो पहले तो आपका इस, इसका आंसर आप दे लो मुझे कि, अ, इसमें से कौन सा रबी क्रॉप है, ठीक है। Among the following which one is a rabi crop. हमारे यहाँ देखो जो फसलें हैं ना उनको कई कैटेगरी में डिफाइन किया जाता है, जैसे कि, अ, यहाँ पे हम लोग अभी फसल के आधार पे देख रहे हैं, मतलब सीजन के आधार पे, ये बेसिकली मौसम के आधार पे डिस्ट्रीब्यूशन है, ठीक है। ये मौसम को बेस बना के रखा किया गया है। कौन सा? ये तीन जो आपको यहाँ पे दिखेंगे, रबी, हाँ, फिर आप सुने होंगे खरीफ, फिर एक आप जायद, हम्म, तो ये बेसिकली, अ, जो डिस्ट्रीब्यूशन है ये मौसम के आधार पे है। बाकी और भी इसके डिस्ट्रीब्यूशन है, मैं आपको पूरा बता देता हूँ, आप थोड़ा सा टाइम दो, पूरा इसको हम लोग लिख ही लेते हैं, एक मिनट। ओके, सबसे पहले तो आंसर आप दो मुझे, among the following which one is the rabi, इसमें से कौन जो है वो रबी की क्रॉप है। तो आंसर हो जाएगा रबी की क्रॉप में, जल्दी से आंसर दो मुझे। आई थिंक आंसर हो जाएगा, अ, कॉटन हो जाएगा क्या? कमेंट करो थोड़ा सा, कॉटन हो जाएगा, तो बार ध्यान से बताओ। ओके, रबी, अ, मैंने ग्राउंड नट लिखा हुआ है, यानी मूंगफली, ग्राम मतलब चना, सोयाबीन और आपका एक लास्ट है कॉटन, ठीक है। आप आंसर करते रहो, आंसर वो है नहीं, पहले हम सभी की लिस्ट बना के आपको बता देते हैं। तो पहले हम लोग खरीफ देख लेते हैं, एक मिनट, ठीक है। खरीफ, इसमें जो आने वाले जो सबसे इम्पॉर्टेंट फसल है वो है आपका कपास। तो कपास तो हम लोग का पहले ही कट गया, ठीक है, कपास क्योंकि ये खरीफ में आ गया तो रबी में तो आएगा नहीं। ओके, इसी में आपका चावल आता है। अच्छा, मुझे लग रहा है ना आपको मैं फसल बताने से अच्छा बता दूं कब ये बोया जाता है, तो खुद ही आपको हमेशा ध्यान रहेगा। जब हमारी पहली बारिश होती है या फिर जब मा-, मानसून आता है पहली बारिश के साथ, ठीक है, तो बेसिकली पहली बारिश के साथ बोया जाने वाला जो फसल है वो खरीफ में आता है। इसका जो, अ, फेमस फसलें हैं वो है आपका चावल, ज्वार, बाजरा, मक्का, मूंगफली, ठीक है, ये भी इसी में आता है। ओके, मूंगफली भी इसी में आता है, तो ये भी कट गया, ये भी कट गया। ओके, खरीफ हो गया। खरीफ के बाद हम लोग देखते हैं रबी की फसल, ठीक है। रबी की फसल बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको तुम अच्छे से बैठा लो, क्योंकि अभी मैं इसके बाद श्रेणियाँ के बेसिस पे डिफाइन करूँगा, फसल की श्रेणियों। अभी मैं मौसम के आधार पर बता रहा हूँ आपको बस। तो ये जनरली इसी के जस्ट, अ, पहले का सीज़न है, हम लोगों ने अभी बरसात से शुरू किया है, ठीक है। आप ऊपर चले जाओ तो इसमें जो फेमस है वो है गेहूँ, ठीक है, एकदम फेमस है गेहूं। दूसरा है इसमें ग्राम, ठीक है, ग्राम, तो देखो इसमें ग्राम दिया हुआ है, ठीक है, ये आ जाएगा आंसर में आपका, यहाँ पे काम बन गया। और कौन है, मटर है, जौ है और टमाटर है, ठीक है। अच्छा, इसमें जो ग्राम है यानी चना जो है, ये बेसिकली आप देखोगे ना खरीफ में भी मेंशन रहता है, खरीफ में भी मेंशन रहता है, तो इसका आंसर हो जाएगा आई थिंक सोयाबीन। एक बार इसको करेक्ट कर लेना, ठीक है, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है क्योंकि ग्राम को रखा गया होगा। मैं एक कमेंट जो है पिन कर दूंगा, आप उसको देख लेना, ठीक है। और इसका जो टाइम है, बोने का जो टाइम है वो है अक्टूबर, ठीक है, अक्टूबर और नवंबर, इस महीने में जनरली बोया जाता है। और अप्रैल वगैरह में, मतलब अभी जो मौसम चल रहा है ना, ये इसी का मौसम चल रहा है। अप्रैल में जो जो कटा है आप देख रहे होगे, अभी गेहूं की कटाई हम लोग किए हैं, ठीक है। चना एक्चुअली देखोगे आप इस मौसम में भी बोते हैं और, और एक दो मौसम में और भी इसको बोते हैं, ठीक है। फिर आपका एक जायद की फसल है, जायद, ओके, यहाँ पे जायद की फसल, ठीक है, मैं कमेंट पिन कर दूंगा फसलों का, तो आप प्लीज़ उसको देख लेना, ठीक है। जायद, ये जायद को याद करने का जो तरीका है वो आप ऐसे याद कर सकते हो कि जायद मतलब जल्द पकने वाले जो फसलें होती हैं। अब जल्द कौन-कौन पकता है, जैसे कि क्योंकि हम लोग ऑलरेडी, अ, पूरे बारह महीने को खेत में यूज नहीं कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन फिर हम लोग देखते हैं कि हाँ बीच में गर्मियों के बाद थोड़ा सा टाइम बचता है बारिश होने में, तो उसी में जायद वाली फसल को ला देते हैं, जैसे कि तरबूज हो गया आपका, ठीक है, खरबूजा हो गया, इसी में आप देख रहे होगे, ककड़ी का नाम आप लोग सुने होंगे, कुरकुराते हैं, ठीक है, वो ये सब जो जनरली फसलें हैं वो इसमें आ जाती हैं, ठीक है। अच्छा, अब हम लोग कुछ श्रेणियों के आधार पे भी डिवाइड करके देख लेते हैं, एक मिनट, क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट। आप जैसे कभी फूड क्रॉप्स पूछ ले आपसे या कैश क्रॉप्स आपसे पूछ ले, नकदी फसलें आप सुने होंगे, तो वो उसकी भी लिस्ट आपको पता होनी चाहिए। जैसे खाद्य फसलें जब पूछा जाए तो जनरली उसमें कौन कौन सा आता है, उसमें आपसे गेहूं आ जाता है, गेहूं, चावल, ये सब, ठीक है, आपका फूड क्रॉप में आता है। जब आपसे कभी नकदी फसलें पूछा जाए, कैश क्रॉप पूछा जाए, इसका मतलब होता है जिसको, ठीक है, कैश जो क्रॉप होता है बेसिकली इसका मतलब ये है ना कि जिसको जल्दी से जल्दी बेच के पैसा कमाया जा सके। पैसा कमाना एम नहीं है, लेकिन जल्दी से जल्दी बेचना इसका एम है, क्योंकि इसको रखने से खराब हो सकता है। जैसे गन्ना, भाई गन्ना जो है उसका पानी सूख जाएगा, पानी सूख जाएगा तो फिर उसमें, अ, फिर वो आप कैसे, उसका कोई मतलब ही नहीं निकलेगा। उसी तरीके से आप देख सकते हो इसमें आपका आता है तंबाकू, ठीक है, तंबाकू, तंबाकू क्योंकि क्या है लीफ का यूज करते हैं भाई, वो सूख जाएगा तो ख़राब हो जाएगा, उसको एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे उसको तुरंत यूज करना रहता है, यानी उसका जो भी बनाना है एज ए मेडिसिन भी यूज करते हैं, तो वो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। जूट हो गया, जूट जैसे क्या है पौधा होता है ऐसे खड़ा खड़ा, ठीक है, और उसको सड़ा के और फिर इसमें से रेसे निकाल के उस रेसे से कपड़ा ये सब रस्सी जो भी बनाना है तो बनता है एक तरह से, एक तरह से नेचुरल पॉलीमर आप समझ सकते हो। जैसे कपास है, कॉटन भी क्या है नेचुरल पॉलीमर है, उसी तरीके से ये भी है जूट जो है।
और भी इसमें एक दो आता होगा, तो जिसको रखना नहीं है, ठीक है, वो आता है आपका नकदी फसलों में। इसमें और भी है, वृक्षारोपण वाली फसलें भी आती हैं, जैसे कॉफ़ी हो गया, नारियल हो गया, चाय हो गया, ठीक है, ये सब उसमें आता है। और यहाँ पे बागानी फसलें भी आता है, इससे फल फूल जो हो गया ओके बागानी फसलों में आता है, ठीक है। आज के सेशन का सबसे अंतिम क्वेश्चन जो है, अच्छा इस सेशन का आपको ये वाला कमेंट करना है, which are the following which rabi crop इसमें से कौन है, ठीक है, ये कमेंट करना है। Which of the following states does not have common boundary with the Bangladesh, ठीक है, ये पंद्रह नंबर क्वेश्चन जो है ये भी आपको कमेंट करके बताना है। साथ ही साथ आपके लिए आपके लिए एक और टास्क है कि हमारे जो मैप है इंडिया का, ठीक है, ये जो मैप है, ठीक है, आपको ये पूरे इसके नेबर कंट्रीज को आपको कमेंट करना है, कौन कौन से हमारे नेबर कंट्रीज हैं जो लैंड से डायरेक्टली जुड़े हुए हैं। ओके, तो आज सेशन में इतना ही। कितना मिनट हुआ, अबाउट थर्टी फाइव मिनट्स हो गया। और आज पहला सेशन था इसलिए कुछ प्रॉब्लम्स भी आपको हो सकता है फेस करने को मिले, जैसे कि बहुत ज़्यादा बातें हो गई हों। नेक्स्ट सेशन में हम लोग इतनी बातें नहीं करेंगे, कोशिश करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग क्वेश्चन को फोकस कर सकें, ठीक है। मुस्कुराते रहें, BHU पाठशाला देखते रहें, CUET Pathshala देखते रहें। बहुत सारी शुभकामनाएं। ओके, ओम नमः शिवाय।